देवियास अजनों आप सभी को जय स्री राम, जय श्री क्रेश्ण, रादे, रादे, हरहर महादेव आप सभी भक्त गडवी बोलिये हरहर महादेव आज की कहानी बहुत ही प्रेणा दायक कहानी होने वाली है बीडियो से आखरी तक जुड़े रहें जिससे कि आपको इस कहानी से प्रेना लेने का मुखा मिल सके यह कहानी रामायड से जुड़ी हुई है बुराई पर अच्छाई की जीत की एक ऐसी कहानी जिसके बारे में हम सभी जानते है वैसे तो रामायड में बताई गई हर चीज हमें कुछ न कुछ सिखाती है लेकिन आज रामायड से जुड़ी इस छोटी सी प्रेना दाय कहानी के जरिये हम आपको उन तीन ग्यान की बातों के बारे में बताएंगे जो स्वेम लंकापती रावर्ण ने अपनी मिरत्यू के समय लश्मन को बताई थी ये तीन बातें आज भी हम सभी के लिए जानना और समझना बहुत जरूरी है रावर्ण जो कि स्वेम एक परम ग्यानी था लेकिन अपने गमंड और सक्ती की बज़े से उसने वो काम कर दिया जो उसे नहीं करना चाहिये था और वही एक काम उसकी मिरत्यू का कारण बना रावर्ण बुराई का एक प्रतीख था लेकिन उसमें ज्ञान की कोई कमी नहीं थी जिसके चलते उसने लश्मन को तीन बातों के बारे में बताया जो हम सभी के लिए जानना जरूर हुई है आज इस वीडियो के मादरम से हम उन तीन बातों के बारे में जरूर जानेंगे जिससे के हमें भी वो ग्यान मिल सके जो लश्मन जी को रावड ने दिया था स्री राम द्वारा मारे गए तीर की वज़े से जमीन पर पड़ा रावड जिस समय अपनी अंतिम सांस ले रहा था तो उस बक्त स्री राम ने लचमर से कहा कि रावड एक महा ग्यानी पड़ित है उसके जैसा ग्यान इस अंसार में किसी के पास नहीं है तुम उसके पास जाओ और जो भी ज्यान वो दे उसे प्राप्त करो रावड राम के कहने पर लचमर रावड के पास गए जमीन पर पड़ा रावड अपनी अंतिम सांसें ले रहा था और लचमर जाकर उसके सर के पास खड़े हो गए और बोले रावड तुम बहुत ग्यानी हो अपने आखरी समय में मुझे कुछ ग्यान की बातें बता कर जाओ रावड ने लचमर की तरब देखा और उससे मुझ फेल लिया लचमर ने एक वाद फिर यही प्रेशन किया लेकिन रावड ने लचमर की तरब देखा भी नहीं रावड के इस बिवार को देखकर लश्मन को गुसा आ गया और वो स्री राम के पास गए और जाकर सारी बात उन्हें बताई लश्मन की इन बात सुनकर सी राम बोले गुरू से सिच्छा उनके पेरों के पास बैठ कर ली जाती है और ना कि उनके सर के सामने खड़े रहे कर राम की बात सुनकर लश्मन रावड के पेरों के पास बेठ गए जिसके बाद रावड ने उन्हें ग्यान की वो तीन बातें बताएं जो सिर्फ लश्मन के लिए ही नहीं बल्कि आज भी हम सभी के लिए जानना बहुत ही जरूरी है पहली बाद जो रावड ने लश्मन को बताई किसी भी सुव काम को करने में कभी देरी नहीं करनी चाहिए कोई भी अच्छा काम जितनी जल्दी हो सके उसे कर देना चाहिए और बुरे काम को हमेशा तालते रहना चाहिए दूसरी बाद जो रावड ने लश्मन को बताई अपने सत्रू या प्रतिग्वेंदी को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए तीसरी बात जो रावण ने लश्मन को बताई अपने जीवन की ऐसी गुप्त बातें जिससे आपको बविश्य में परेशा नहीं हो वो बातें कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए फिर चाहे वो आपका वाही क्यों नहीं हो दोस्तों यह कहानी आपको अच्छी लगी हो तो आज इस कहानी को लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को सेर जरूर कर दें हमें अच्छे और सही कामों को करने में कभी भी देरी नहीं करनी चाहिए और बुरा तो कभी करना ही नहीं चाहिए अच्छे काम को करने का नतीजा हमेशा अच्छा मिलता है लेकिन गलत काम को करने का नतीजा हमेशा गलत ही होता है कभी कभी हमारे गलत काम की ही हमारे अंत का कारण बन जाते हैं रावड के अंत का कारण ही उसे गलत और बुरे कम ही थे यह कहानी आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, सियर करें और सब्सक्राइब करना बिलकूर न भूलें जैस्री राम, जैस्री क्रेश्न, हर हर महादेव